दोस्तों नमस्कार। आज हम आपको बताने वाले हैं पानी के कुछ ऐसे फ़ायदे, खाली पेट पानी पीने के कुछ ऐसे फ़ायदे जो आपको ना किसी ने बताए होंगे ना कोई बताएगा और ये आपको पता भी नहीं होंगे, इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को मिस मत करना, क्योंकि कहाँ पे कौन सा तरीका मैं बता दूँ पानी पीने का जो आप मिस कर दो, पता नहीं कौन सा तरीका मैं कहाँ बता दूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। वैसे तो कहते हैं कि जल ही जीवन है, लेकिन पानी सिर्फ आपकी प्यास नहीं बुझाता, बल्कि यह सारे शरीर की पूरी हेल्थ के लिए भी बेहद ज़रूरी होता है। आपको पता है, सिर्फ पानी पी लेने भर से ही आप कई बीमारियों से दूर रह सकते हो। यूँ तो शरीर को एक्टिव और हेल्थी बनाए रखने के लिए दिन भर पानी पीते रहना चाहिए, लेकिन सुबह उठकर खाली पेट पानी पीने से सबसे पहले जो फ़ायदे हैं वो हम आपको बताते हैं। वैसे तो खाली पेट पानी पीना कई लोगों की दिनचर्या का हिस्सा होता है, लेकिन इससे होने वाले फ़ायदों को कम ही लोग जानते हैं और हम आपको बताएंगे इससे होने वाले फ़ायदे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर एक, शरीर की सफाई के लिए। सवेरे सवेरे खाली पेट पानी पीने से शरीर की बेहद ढंग से सफाई हो जाती है। शरीर की सफाई से मतलब यह है कि पानी पीने से हमारे शरीर में मौजूद हानिकारक और जहरीले तत्व पसीने और मूत्र के ज़रिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, एक तो ये हो गया फ़ायदा आपको सवेरे खाली पेट पानी पीने से। दूसरा नंबर, पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद है ये। वो कैसे? सुबह उठकर खाली पेट पानी पीना आपके लिए, आपके पे, आपके लिए और आपके पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ऐसा करने से आपको कब्ज़ की शिकायत नहीं रहती। यही नहीं, आंतों में जो आप आंतों में जो जमा हुआ मल होता है आसानी से निकल जाता है, पेट साफ होगा तो आपकी भूख भी खुलेगी और आप तरोताज़ा अपने आप को महसूस करोगे। सुबह उठकर एक या दो गिलास पानी पी लेना चाहिए आपको, ये याद रखना, ठीक है। पानी पीने से सारे शरीर की अंदरूनी अंग फिर से एक्टिव हो जाते हैं। अब आइए तीसरी बात, वजन को घटाने में भी ये मदद करता है। वो कैसे? खाली पेट पानी पीने से शरीर को का मेटाबॉलिक रेट बढ़ जाता है, जिससे खाना जल्दी और बेहतर ढंग से डाइजेस्ट होता है। इससे इससे आपका वज़न कम होने लगता है। अगर आप बेली फैट कम करना चाहते हैं तो सुबह उठकर गर्म पानी पिएं, ठीक है। देखो दोस्तों, और मैं सबसे बड़ी बात बता देता हूँ, अगर आप खाले खड़े होकर पानी पीते हो तो ये आपके शरीर के लिए शरीर के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक है।
और हाँ, सुबह उठकर पानी पीने से सबसे पहले अगर आप सुबह पानी पीते हो तो आपके दिमाग के लिए बहुत ही बेहतर सिद्ध होता है ये। ये दिमाग में ऑक्सीजन की बेहतर सप्लाई करता है। ऐसा करने से दिमाग दिन भर एक्टिव रहता है और फ्रेश रहता है। यही नहीं, दिमाग से जुड़ी मांसपेशियों के तनाव मुक्त करने के लिए दिन भर बीच-बीच में पानी बेहद ज़रूरी है। पानी ना पीना भी सिर दर्द की वजह हो सकता है। ठीक है, आपने दिन की शुरुआत खाली पेट पानी पीने से करनी चाहिए ताकि सिर दर्द से छुटकारा मिल सके। अब जान लेते हैं गर्म पानी के कुछ फ़ायदे। देखो दोस्तों, अगर आपको अपनी स्किन हेल्दी और फ्रेश रखनी है तो आपको गर्म पानी पीना पड़ेगा। स्किन की ज़्यादातर समस्याएँ बाहरी बाहरी नहीं, अंदरूनी होती हैं। पता है आपको, स्किन की जो समस्या है वो बाहर से नहीं, पेट के अंदर से ही निकलती हैं। कहने का मतलब है कि शरीर के अंदर जितने विषाक्त तत्व मौजूद होंगे, त्वचा उस पर उतने ही दाग धब्बे और कील मुहासे दिखाई देंगे। ठीक है, काली पेट खाली पेट गर्म पानी पीने से त्वचा अंदर से साफ हो जाती है। यही नहीं, स्किन हाइड्रेट होती है और इसकी नमी बनी रहती है। अगर आप रोज़ाना खाली पेट पानी पिएंगे तो कुछ ही दिनों में आपकी स्किन साफ और ग्लो करने लगेगी। इसके बाद दोस्तों, सबसे बड़ा फ़ायदा इससे ये है कि आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। जी हाँ, शायद आप जानकर हैरान हो जाओगे कि पानी शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बेहद ज़रूरी है। दरअसल पानी विषाक्त तत्वों को बाहर निकाल देता है, जिससे शरीर के अंग हेल्दी, एक्टिव बने रहते हैं। इससे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है। और हाँ दोस्तों, उठने के बाद अगर आप गर्म पानी या गुनगुने पानी में शहद और नींबू मिलाकर डालकर पीते हैं तो इससे टॉक्सिक एलिमेंट शरीर से निकल जाता है और इम्यून सिस्टम भी सही रहता है। बहुत ही ज़बरदस्त है। क्या दोस्तों आपको पता है, ज़्यादा ठंडा पानी पीने से आपके गुर्दे ख़राब हो सकते हैं, इसलिए ज़्यादा ठंडा पानी न पिएं। और हाँ, अगर आप चाय या कॉफ़ी ज़्यादा पीते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक की जगह आप गुनगुना पानी, नींबू पानी ले सकते हो। सॉफ्ट ड्रिंक की जगह आप गुनगुना पानी या नींबू पानी पिया करें, आपका एनर्जी लेवल बढ़ेगा और डाइजेस्टिव सिस्टम भी सही रहेगा। सॉफ्ट ड्रिंक से कुछ नहीं होगा मेरे भाई, समझ रहे हो ना। और हाँ, वज़न कम करने के लिए ठंडे पानी की जगह गुनगुना पानी बहुत अच्छी फ़ायदेमंद कर फ़ायदा करता है, बहुत फ़ायदा करता है। पानी पीने से एसिडिटी हटती है क्योंकि पानी पेट साफ़ करता है। आपकी सारी एसिडिटी गायब हो जाएगी इसे पीने से सुबह खाली पेट।
हमारा हमारा जो दिमाग है नब्बे प्रतिशत पानी से बना है। पानी ना पीने से भी सिर में दर्द हो सकता है, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। पानी जोड़ों को चिकना करता है और जोड़ों के दर्द को भी कम करता है, ठीक है। जोड़े के दर्द को भी ये ख़त्म कर देता है पानी। बहुत ही ज़बरदस्त औषधि है ये। हमारी मांसपेशियों का अस्सी प्रतिशत भाग पानी से बना हुआ होता है, पता है आपको? इसलिए पानी पीने से मांसपेशियों की ऐंठन दूर होती है। पानी पीने से मांसपेशियों की ऐंठन दूर होती है। तो देखो भाई साहब, अब इतने सारे फ़ायदे हैं आपको पानी पीने से, तो क्यों ना हम पानी को पिएं, ठीक है, और थोड़ा गुनगुना पानी पिएं सुबह, बहुत ही ज़बरदस्त है। तो ठीक है, कैसा लगा ये वीडियो? अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और हमें कमेंट करके बताना। इसमें मैंने चेहरा तो नहीं दिखाया, लेकिन मैं आप बताओगे तो अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नमस्कार, ख्याल रखना अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का।